पुरानी वाली जो वैगनार होती है ना, उनमें जो tyre होता है व्हील आर्च के पास, यानी कि फेंडर के पास, वहाँ से पीछे के जाने की प्रॉब्लम होती है। बहुत से लोग वो प्रॉब्लम को फेस करते हैं। मैंने भी बहुत सी गाड़ियों में देखा है, इस गाड़ी में भी वही सेम प्रॉब्लम है। और कुछ गाड़ियों मैंने और भी देखा, उसमें क्या होता है, जो front tyre होता है वो हल्का पीछे की तरफ चले जाता है। आप ये चीज़ क्लियरली नोटिस कर सकते हैं, जो फेंडर होता है उसके पास से। अगर आपको ये चीज़ कभी चेक भी करनी हो तो फिंगर्स के गैप से भी आप उसको चेक कर सकते हैं। तो आज उसी पर बात करेंगे कि ये क्यों होता है। और एक्चुअली मेरे को ना कमेंट भी आया था कि उसके बारे में Video बनाने का, तो मैं बना रहा हूँ। देखिए, इस जिस गाड़ी की बात कर रहा हूँ ना, उसमें सेम इश्यू हुआ। इसमें क्या हुआ था, जो लेफ्ट साइड का जो tyre था ना फ्रंट वाला, वो भी पीछे को चले गया था। तो उसको तो जैसे तैसे करके शेप में लाया गया है। रीज़न क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा डिटेल में इस चीज़ को मैं आपके साथ बताऊँगा, ताकि अगर आपकी गाड़ी में ये प्रॉब्लम आए तो आप उसको किस तरीके से सही कर सकें। अगर बात रही सही करने की, तो किस तरीके से सही कर सकते हैं, वो तो एक नॉर्मल सी चीज़ है, लेकिन सही तरीके से सही करना भी उसमें मैटर करता है ना। कि कई बार क्या होता है, जो स्टेबलाइजर रॉड होती है, बैलेंस रॉड भी बोलते हैं इसको, उसको गर्म करके भी उसको सही करा जाता है, जो कि होता वैसे भी है, बट I suggest कि उस तरीके से मत कराना। तो होगा क्या बताएँ, अगर आपका tyre हल्का बहुत आगे को आ गया ना, ज़्यादा आगे को आ गया, तो फिर उसको पीछे को डालने में दिक्कत होती है। थोड़ा बहुत अगर पीछे को है तो उसको रॉड को गर्म करके पीछे की तरफ जैक लगा के उसको आगे को किया जा सकता है, लेकिन पीछे को करने में चीज़ दिक्कत आती है। वैसे वो भी हो जाता है, क्या नहीं होता है आजकल के टाइम पे। और दूसरी चीज़ है एप्रन को खिंचवा कर कई लोग वो भी कराते हैं। और जो एक मेन जो इसका परमानेंट जो सोल्यूशन है वो होता है, जो इसका स्टेबलाइजर का जो रॉड होता है उसको रिप्लेस करके, या फिर आपका जो फ्रंट cross member होता है उसको रिप्लेस करके। तो मैं इसको आपको डिटेल में बताता हूँ कि एक्चुअल में प्रॉब्लम होती क्यों है। अभी जिस गाड़ी की बात कर रहा हूँ मैं, पुरानी वाली जो एफ टेन डी इंजन वाली वैगन are आती थी, उसमें क्या होता है देखिए, तो जो फ्रंट में जो cross member होता है ना, उसी से अटैच होती है जो स्टेबलाइजर की रॉड होती है। किस तरीके से होती है मैं आपको बता देता हूँ। एक ब्रैकेट के थ्रू, और उसके अंदर होते हैं बुशेस, उसके थ्रू स्टेबलाइजर रॉड होती है, वो अटैच होती है, और बाकी आगे जाकर वो अटैच होती है किससे, जो आपके कंट्रोल आर्म होते हैं, ट्रैक कंट्रोल आर्म होते हैं front tyre के उससे, ठीक है। तो होता क्या है, अगर मान लीजिए कभी भी आपकी गाड़ी आगे से हिट करती है हल्का बहुत, और उसमें या फिर नीचे से इम्पैक्ट पड़ता है किसी पत्थर का गाड़ी के चलने में, जो cross member होता है उस पर, cross member अंदर हल्के, अगर थोड़ा बहुत भी अंदर की तरफ हल्का दबता है ना, या उस पर इम्पैक्ट पड़ता है, तो जो रॉड होती है ना वो भी उसी के साथ पीछे को मूव करती है, क्योंकि उससे अटैच होती है ब्रैकेट के थ्रू, जैसा मैंने आपको बोला बुश लगे होते हैं उस पर, ठीक है। तो रॉड भी अंदर की तरफ जाती है, अगर cross member अंदर को दबेगा तो, तो क्या होता है, जो tyre होता है ना वो भी ना थोड़ा पीछे को चले जाता है, क्योंकि जो जिस रॉड के थ्रू वो कनेक्टेड है, कंट्रोल आर्म है, वो भी उसी से कनेक्टेड है, जैसे मैंने आपको बोला था जो स्टेबलाइजर की रॉड है उससे, तो वो भी पीछे को चले जाता है। तो यही एक रीज़न है tyre पीछे आने का। और भी हल्के बहुत रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि स्टेबलाइजर की जो रॉड है उसके जो बुशेज हैं वो अगर घिस गए, लेकिन उनसे उतना फ़र्क नहीं पड़ता है। मेन जो इम्पैक्ट पड़ता है वो cross member से ही पड़ता है। Cross member के बारे में आपको एक बात बताऊँ, देखिए अगर किसी गाड़ी का cross member, खासकर मैं बात कर रहा हूँ वैगन are की, ठीक है, तो इसी इसी पे बात करते हैं और गाड़ी की बात नहीं करते हैं, ठीक है। अगर cross member डैमेज है तो उसमें ना वेल्डिंग करा करा के उसको कई लोग सही कराने की कोशिश करते हैं, चलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो गलत है। होता क्या है, देखिए अगर cross member एक बार डैमेज हो जाता है, उस पर वेल्डिंग कराएँगे तो क्या होगा, एक तरफ से वेल्डिंग कराएँगे वो दूसरी तरफ से टूटने लग जाएगा, क्योंकि उस पर इतना ज़्यादा लोड होता है, सारा जो स्टेबलाइजर रॉड का जो लोड होता है ना उसी पर होता है, ठीक है। एक चीज़ हो गई। और दूसरी जो मेन चीज़ होती है वो होती है रस्टिंग। अगर cross member पर रस्टिंग है और अगर वो उसमें क्रैक है, इम्पैक्ट पड़ा होगा सामने से या नीचे से किसी भी चीज़ का, तो अगर उसमें आप पत्ती लगवा के ना, लोहे की पत्ती लगवा के वेल्डिंग करवाएंगे या बिना पत्ती के तो खैर टिकती ही नहीं हो, और अगर वैसे भी करवाएंगे ना तो रस्टिंग उसको इतना ज़्यादा कमज़ोर कर चुकी होती है कि आप एक तरफ से कराते जाएंगे वो दूसरी तरफ से टूटता जाएगा। तो उसका तो मेन सोल्यूशन यही है कि जो cross member होता है उसको जेन्युइन आप चेंज कराइए, बहुत सस्ता आता है, ज़्यादा महंगा नहीं होता और ज़्यादा लगवाने पे भी ज़्यादा कुछ खर्चा उसमें आता नहीं है। बस यही है कि वेल्डिंग वाला जुगाड़ मत कीजिए, क्योंकि गाड़ी का ना जो मेन जो दुश्मन होता है ना, रस्टिंग होती है। रस्टिंग गाड़ी को धीरे धीरे ख़त्म करते जाती है और कई ऐसे पार्ट्स होते हैं जहाँ पर वो विजिबल नहीं होती लेकिन अंदर अंदर गाड़ी को ख़त्म कर देती है। तो एक चीज़, एक तो यही एक सजेशन और है, कभी पुरानी गाड़ी खरीदो ना तो उसके बम्पर के अंदर ज़रूर देखना कि उसके cross member पे किसी तरीके का इम्पैक्ट तो नहीं है। अगर है तो फिर आपको लेनी है, अच्छी गाड़ी की कंडीशन अच्छी है तो ले सकते हैं, लेकिन इतना ध्यान रखना कि उसमें आपको cross member चेंज कराना पड़ेगा, ठीक हो गया। अब आ जाता है मेन इसका सोल्यूशन, जो tyre पीछे को चले जाता है। तो आपके पास ना दो तीन एक सोल्यूशन इसके होते हैं। पहला जो होता है, जैसे मैंने आपको बोला कि जो हीट गर्म करके tyre को आगे पीछे करा जा सकता है, लेकिन वो चीज़ मत कीजिएगा क्योंकि वो परमानेंट सोल्यूशन हो जाता है किसके लिए, स्टेबलाइजर की रॉड के लिए। क्योंकि फिर एक बार अगर रॉड का जो स्ट्रक्चर चेंज हो जाए ना, फिर वो उस तरीके से नहीं आ सकती, ठीक है। ये हो गया। दूसरा वाला आता है एप्रन को खिंचवा कर, वो अगर आपका वो मैकेनिक पे डिपेंड करता है कि आप किससे काम करवा रहे हैं, अच्छा है तो अच्छे से काम करेगा, ठीक है। वो डिपेंड करता है मैकेनिक पर कि किस तरीके से खींच रहा है वो एप्रन को। लेकिन एक चीज़ और इसमें ध्यान में रखने वाली वो ये होती है कि एप्रन आप ज़रूर खिंचवा लेंगे, लेकिन जो tyre आगे पीछे चले गया ना तो वो क्या करेगा ना, आपका tyre अनइवन घिसने लग जाएगा। सेम वही चीज़ होगी, मतलब गाड़ी आउट ऑफ अलाइनमेंट हो जाएगी, ठीक है। तो tyre टेढ़ा मेढ़ा घिसेगा, मतलब एक साइड से चाटने लग जाएगी गाड़ी। आप अलाइनमेंट भी कराएंगे कई बार तो उससे भी क्या होगा कि tyre आपका गाड़ी खाएगी खाएगी, तो ये एक प्रॉब्लम बड़ी रह जाती है। तो एप्रन खिंचवा के वो चीज़ सॉर्ट आउट नहीं हो सकती। मेन चीज़ जो उसका जो परमानेंट जो फिक्स सोल्यूशन है वो यही है कि cross member को आप रिप्लेस कराइए अगर डैमेज है तो, ठीक है। सही उसका बूश रिप्लेस कराइए, ब्रैकेट चेक कर लीजिए, अगर ब्रैकेट में कोई डैमेज है, वैसे ब्रैकेट में कुछ नहीं होता, बूश मेनली घिसता है उसका, ठीक है। और जो स्टेबलाइजर की रॉड है वो अगर अनइवन हो चुकी है, वो परफेक्टली नहीं बैठ रही है तो उसमें काम कराइए। और बाकी अगर एप्रन में डैमेज है फिर तो वो फिर सामने देख के हो सकता है, उसको Video में नहीं बताया जा, जा सकता, ठीक है। सामने गाड़ी की क्या कंडीशन है वैसे ही पता चलेगा। लेकिन ये इसका मेन डिसएडवांटेज यही है कि गाड़ी के tyre आपके अनइवन चटने लग जाते हैं। चाहे आप नया tyre, देखिए उसका नुकसान क्या होगा ना, आप नया tyre डलवाएंगे, आप अलाइनमेंट कट भी कराएंगे तो हो सकता है कई गाड़ियों में अलाइनमेंट करा कर ये चीज़ इशू सॉर्ट आउट हो जाता है, लेकिन कई में क्या होता है ना, अलाइनमेंट कराने के बाद भी जो गाड़ी ना tyre खाना स्टार्ट कर देती है। तो ये एक बड़ा इशू है, मेजर इशू है जो इन गाड़ी में, गाड़ियों में होता है, क्योंकि tyre ना आगे पीछे हो जाता है तो दिक्कत करता है। हाँ, जो मैं तीसरी वाली की बात कर रहा था उसमें क्या हो सकता है, जो स्टेबलाइजर की रॉड है अगर वो अनइवन हो चुकी है उसको चेंज कराइए, बुश चेंज कराइए, तो इस तरीके से कुछ आपका जो इशू है ना tyre पीछे जाने वाला, आगे पीछे जाने वाला, ये सॉर्ट आउट हो सकता है, ठीक है। और एक चीज़ और होती है, अगर आपने अपनी गाड़ी में एक साइज आपने tyre साइज़ बड़ा कर रखा है, जैसे इसमें तो एक पैंतालीस सत्तर आर तेरह आता था, मैंने एक पैंतालीस अस्सी करा क्योंकि सत्तर बहुत छोटा हो जाता था। तो इसमें क्या होता है ना, एक तरफ जैसे tyre पीछे को चले गया तो पीछे की तरफ एप्रन पे टकराता था, ठीक है। अब वो आगे को करवा दिया, खिंचवा दिया तो आगे टकराता है हल्का सा, वो भी तब जब मोड़ों पे गाड़ी एक तरफ को दबे तो। तो उसका एक सोल्यूशन तो मेरे पास ये मैंने कराया कि जो एप्रन है उसको हल्का सा हिट करवा के प्लेन करवा दिया ताकि tyre टकराए नहीं, ठीक है। लेकिन अगर आपने और बड़ा करवा रखा फिर तो आपको दिक्कत कहीं ना कहीं करेगा ही करेगा। तो ये भी इसका एक मेजर जो डिसएडवांटेज होता है ना tyre आगे पीछे जाने का, तो ये भी इसमें होता है। अब मैंने बाकी आपको सोल्यूशन सारे बता दिए, आप इनमें से जो कराना चाहें करा सकते हैं, ठीक है। कुछ सोल्यूशन होते हैं। और एक चीज़ और है, गाड़ी का भी लोगे ना ये चीज़ ज़रूर चेक करना, अदरवाइज़ ऐसे ही परेशान होते रहोगे, खासकर जो cross member वाला इशू होता है गाड़ियों का, ठीक है। तो I hope ये जो tyre पीछे जाने वाला इशू अगर आपकी गाड़ी में है तो ये Video देखने के बाद आपका कन्फ्यूजन कुछ हद तक दूर हुआ होगा। तो मैंने कोशिश भी यही करी थी, अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं किसी और Video में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।